नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आप अक्सर समाचारों में बड़े जानवरों के बारे में सुनते होंगे, जिनमें होते होंगे शेर, घोड़ा, हाथी, बाघ आदि। लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं Australia में फैलती चूहों की समस्या के बारे में। जी हाँ, Australia के लोग चूहों से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। Australia के पूर्वी इलाकों में तो इन चूहों ने खेतों को नष्ट कर दिया है और गोदामों में ये बड़ी संख्या में फसलों को खा रहे हैं। लाखों की तादाद में चूहे खेतों से लेकर घरों में घुस आए हैं और लोगों को काट रहे हैं। लाखों की संख्या में चूहों के मिलने के बाद Australia में plague फैलने की आशंका जताई जा रही है। हजारों चूहे खेत और फैक्ट्री से भागकर अस्पताल तक पहुंच गए हैं, जिन्होंने मरीजों को काटना शुरू कर दिया है। चूहों की कई प्रजातियां सूखे वातावरण में भी बिना पानी के रह सकती है और कुछ प्रजातियां सर्दियों के मौसम में भी ग्रो कर सकती है। Australia की न्यू साउथ वेल्स सरकार ने चूहों को मारने के लिए भारत से 5000 लीटर जहर मंगवाया है। रिपोर्ट के मुताबिक Australia की राज्य सरकार ने भारत को प्रतिबंधित जहर ब्रोमेडिओलोन के करीब 1320 गैलन का ऑर्डर दिया है। Australia के रिसर्च करने वाले स्टीव हेनरी ने कहा है कि अभी यह अनुमान लगाना काफ़ी मुश्किल है कि बसंत तक चूहों की वजह से कितना नुकसान हो सकता है। Australia में बढ़ती चूहों की आबादी का कारण वहां हुई इस साल अच्छी फसल को बताया गया है। Australia में काफ़ी सालों के सूखे के बाद इस बार अच्छी बारिश होने से फसलों की पैदावार में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। नमी का मौसम फसलों के लिए तो अच्छा है, परंतु इससे चूहों को पहले से ज़्यादा खाने के लिए मिलने से उनकी आबादी को बढ़ने में सहायता कर रहा है। बात करते हैं चूहों के बारे में अब अन्य तथ्यों की। कंगारू चूहे जीवन भर बिना पानी के रह सकते हैं। चूहे कुछ न कुछ कुतरते रहते हैं, वो इसलिए क्योंकि उनके दांत लगातार बढ़ते रहते हैं। अगर वो कुतरेंगे नहीं तो उनके दांत बढ़ते जाएंगे, जिससे वे कुछ खाए बिना मर सकते हैं। कुछ प्रजाति के चूहे पानी में तैर सकते हैं और डूबने पर 30 मिनट तक अपनी सांस रोक सकते हैं। आज सिर्फ इतना ही। आपको यह पोस्ट कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।